शुरुआत करते हैं आज की न्यूज़पेपर की। हम पहली न्यूज़ देखने वाले हैं असम में एनआरसी से रिलेटेड। सबसे पहले हमें समझना होगा कि एनआरसी क्या है, क्यों इसको लाया गया। देखिए, एनआरसी मतलब एक लिस्ट, ऐसी लिस्ट जो बताती है कि कौन व्यक्ति इंडिया का है और कौन व्यक्ति बाहर का है, मतलब बांग्लादेश से भागकर तो नहीं आया है, असम में रह तो नहीं रहा है। यही लिस्ट है एनआरसी, जिसको हम कहते हैं नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर। अब इसकी मेन शुरुआत होती है कहाँ से? बांग्लादेश का जो बांग्लादेश पाकिस्तान से जब आज़ाद हुआ था ना, उस टाइम से। बांग्लादेश के प्रवासी असम में अवैध रूप से रह रहे थे। इसी के चक्कर में वहाँ के लोगों ने आंदोलन किया और ये जो आंदोलन है छः साल तक लंबा चला था। इसी का नतीजा था एनआरसी। अब इस आंदोलन के बाद असम समझौते पर दस्तखत हुए और 1986 में सिटीजनशिप एक्ट में संशोधन, उसको सुधार किया गया और असम के लिए उसमें कुछ विशेष टाइप के प्रावधान किए गए। सबसे पहले एनआरसी को लागू किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, ताकि ये पता लगाया जा सके कि कौन हमारे स्टेट में पैदा हुआ है और इंडियन है और कौन पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश से आया है, हमारे यहाँ रह रहा है। एनआरसी की लिस्ट में उन्हीं लोगों को शामिल किया जाता था जो ऐसे डॉक्यूमेंट दे पाएँ जो बताते हैं कि 24 मार्च 1971 से पहले राज्य में वो रह रहे हैं। अब ये जो डेडलाइन रखी गई है ना, ये वो डेडलाइन है जिस दिन बांग्लादेश ने पाकिस्तान से अलग होकर अपनी आज़ादी की घोषणा की थी। अब फिर सरकार ने सेकंड बार इसको रिवाइज़ करने की कोशिश की, उसकी डेडलाइन रखी थी 31 अगस्त 2019। जब इसको रिवाइज़ किया गया ना तो 19 लाख लोग इससे बाहर हो गए थे। सरकार ने फिर कहा कि आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग फॉरेन ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर के, और यदि आप वहाँ पर भी फेल हो जाते हैं तो आप सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट जा सकते हैं अपनी नागरिकता सिद्ध करने के लिए। आपको कोई भी जेल में नहीं डालेगा। तो असम के जो नए सीएम बने हैं हिमंता बिस्व शर्मा, इनका कहना है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे ताकि फिर से एनआरसी का वेरिफिकेशन हम कर सकें। अब जो भी काम हम करेंगे वो कोर्ट की गाइडलाइन पर ही करेंगे, ऐसा असम के मुख्यमंत्री का कहना है। अब लेकिन ये जो वेरिफिकेशन करने वाले हैं, इन्होंने एक एरिया को डिफाइन कर दिया है, ठीक है, अप टू 20% एंट्रीज वाले जो एरिया है ना, जो कि बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ में, जहाँ से वो लोग एंट्री करते हैं, बीस परसेंट वो वाला, दस percent interior area of Assam, इतने एरिया को इन्होंने कवर करने की बात कही है एनआरसी को लेकर। तो इसके बाद यहाँ पर सीएए का भी उल्लेख किया गया है। देखिए, एनआरसी कहती है अवैध प्रवासियों को हम अपने देश से बाहर खदेड़ेंगे। सीएए कहता है बाहर से आने वालों को हम नागरिकता देंगे, लेकिन किनको? केवल मुस्लिमों को छोड़ के। नॉर्मली तो नागरिकता के लिए ग्यारह साल रहना ज़रूरी है, लेकिन सीएए जब बनाया गया तो उसमें कहा गया आप पाँच साल भी रहे हो ना तो आपको नागरिकता मिल जाएगी। मतलब इसमें केवल एक जाति को छोड़, एक एक धर्म को छोड़ दिया गया है, मुस्लिम धर्म को। यदि सीएए को असम में लागू कर दिया जाएगा तो फिर क्या होगा? वो जो मुस्लिम लोग हैं बाहर हो जाएंगे और बाकी जो धर्म वाले लोग हैं उनको नागरिकता मिल जाएगी। दिक्कत यहीं पर खड़ी हो जाती है और इसी कारण इसका बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा था। देखिए, असम कल भी न्यूज़ में रहा था और एक दो दिन से काफ़ी कंटिन्यू न्यूज़ में रहा है। तो हम एक स्टेट का मैप देखते हैं, तो असम का आज हम मैप देख लेते हैं। असम हमारे पड़ता है देश के पूर्वी वाले हिस्से में। किन किन देश के साथ, किन किन स्टेट के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है वो हम देख लेते हैं। ये जो डार्क पिंक कलर देख रहे हैं आप, ये बताता है अरुणाचल प्रदेश को, जिसकी राजधानी है ईटानगर। इसके नीचे तरफ ये शेयर करता है नागालैंड के साथ में, जिसकी राजधानी है कोहिमा। फिर ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है मणिपुर के साथ में, जिसकी राजधानी है इम्फाल। इसके और यदि हम नीचे आएंगे दक्षिण की तरफ तो ये मिजोरम के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, जिसकी राजधानी है आइजोल। थोड़ा सा हिस्सा ये त्रिपुरा के साथ में अपना शेयर करता है, जिसकी राजधानी है अगरतला। अब ये बाउंड्री को शेयर करता है बांग्लादेश के साथ में, ठीक है, दो बार अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। इसके बाद मेघालय के साथ में इसकी बाउंड्री शेयर होती है, जिसकी राजधानी है शिलोंग। यदि हम ऊपर तरफ की बात करें, इसके उत्तरी और पश्चिमी हिस्से की तरफ, तो ये भूटान देश के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, जिसकी राजधानी है थिम्फू। और एक स्टेट बच गया है जो ग्रीन कलर से हमको दिखाई दे रहा है, उसको देख लेते हैं। ये है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के साथ में भी अपनी बाउंड्री को यहाँ पर शेयर कर रहा है, देखिए वाले हिस्से में पश्चिम बंगाल, जिसकी राजधानी है कोलकाता।
मैप के बाद हम देख लेते हैं असम की हिस्ट्री, क्या इसका इतिहास रहा है। देखिए, असम जो वर्ड है वो संस्कृत के असोमा से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है अनुपम या फिर अद्वितीय, जिसके समान कोई दूसरा ना हो। लेकिन लेकिन आज के टाइम के जो वैज्ञानिक या फिर विद्वान हैं वो मानते हैं कि ये जो शब्द है अहोम से मिलकर बना है, क्योंकि ब्रिटिश शासन में इसके विलय से पहले लगभग 600 साल तक इस ज़मीन पर अहोम राजाओं ने शासन किया था। अंग्रेज़ों के वहाँ पहुँचने के पहले अहोम राजाओं का वहाँ पर शासन था, इसलिए जो असम वर्ड है वो अहोम से लिया गया है। कौन-कौन सी जातियाँ हैं जो यहाँ पर रहीं? ऑस्ट्रिक, मंगोलियन, द्रविड़ और आर्य जैसी अलग-अलग जाति प्राचीन काल से इस देश की पहाड़ियों और घाटी में टाइम टाइम में आकर रहने लगी थी। इसी के कारण यहाँ की जो संस्कृति है ना वो मिक्स है, मिश्रित संस्कृति है। अब हम बात करते हैं इसके दूसरे नाम की, जो कि ज़्यादातर यूज़ किया गया है जितने भी हम डॉक्यूमेंट देखते हैं पुराने वाले, कामरूप शब्द। कामरूप शब्द का यूज़ किया गया है असम के लिए। देखिए, प्राचीन काल में असम को प्राग ज्योतिष या फिर पूर्वी ज्योतिष का स्थान कहा जाता था। बाद में इसको कामरूप बोलने लगा। कामरूप राज्य का सबसे प्राचीन उल्लेख हमें मिलता है इलाहाबाद में समुद्रगुप्त के शिलालेख में। इसमें बताया गया है कि अत्यंत प्राचीन, मतलब ऐसे सीमावर्ती देश के रूप में मिलता है जो गुप्त साम्राज्य की अधीनता को ये स्वीकार किया ये स्टेट, और जिसके साथ उसके संबंध बढ़िया रहे। अब चीन का जो विद्वान आया यात्री ह्वेनसांग, लगभग सात सौ तैंतालीस ईस्वी में राजा कुमार भास्कर वर्मन के निमंत्रण में कामरूप पहुंचा था। उसने कामरूप का उल्लेख कामोलूपा के रूप में किया है। और ग्यारहवीं शताब्दी के जो इतिहासकार हैं अलबरूनी की पुस्तक में भी कामरूप का उल्लेख मिलता है। इस प्रकार से महाकाव्य काल से लेके बारहवीं शताब्दी ईस्वी तक पूरे आर्यावर्त में पूर्वी सीमांत देश को प्रागज्योतिष और कामरूप के नाम से जाना जाता था। कई सारे ये साक्ष्य भी हमें मिल गए हैं। और यहाँ के जो राजा थे वो अपने आप को प्राग ज्योतिष नरेश कहा करते थे। अब हम बात करते हैं कैसे अहोम लोग यहाँ पर बसे, उन्होंने शासन किया और फिर बाद में उन्हीं के बीच में आपस में क्या है, कमजोरी आई, इसी के चलते फिर यहाँ पर किसी और का कब्जा होना चालू हो गया।
सन 1228 में पूर्वी पहाड़ियों पर अहोम लोगों के पहुँचने से इतिहास में नया मोड़ आता है। ये लोग छः सालों तक असम में कब्जा करे, शासन किए, लेकिन इनका जो राज दरबार था इसमें असंतोष और लड़ाई झगड़े होने के कारण अहोम शासकों की शक्ति कमज़ोर हो गई। इससे क्या होता है, जो बर्मा से आने वाले लोग थे ना, उन्होंने यहाँ पर प्रवेश कर लिया। 1826 में ये जो इलाका था ब्रिटिश सरकार के क्षेत्राधिकार में आ गया, जब बर्मी लोगों ने यांदबू यांदबू संधि के अनुसार असम को ब्रिटिश सरकार को सौंप दिया था। पहले बर्मा का यहाँ पर राज था। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं जिसमें कार्डियक अरेस्ट का उल्लेख किया गया है। देखिए, जिन लोगों को पहले से कोई दिल से रिलेटेड कोई बीमारी नहीं है, परेशानी भी नहीं है, वो लोग भी इस बीमारी की चपेट में आ सकते हैं। एक ऐसी गंभीर स्थिति होती है जिसमें हार्ट अचानक से बीट करना, धड़कना बंद कर देता है। कार्डियक अरेस्ट में दिल की धड़कन अनियमित हो जाती है, रेगुलर नहीं रहती है, अनियमित हो जाती है। ऐसी स्थिति को हम कहते हैं कार्डियक एरिथमा। दुनिया भर में हर साल प्रति हज़ार व्यक्तियों में एक की मौत इस बीमारी से होती है। यदि हम पार्टिकुलर लक्षणों की बात करें ना, तो कार्डियक अरेस्ट के आम लक्षणों में जैसे सांस की कमी जाना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, अचानक से बेहोश हो जाना और बेचैनी जैसी समस्याएँ हमको उत्पन्न होती हैं। इसके अलावा दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना, दर्द होना और लगातार थकान, इस टाइप के लक्षण इसमें सामने आते हैं। तो अब हम देख लेते हैं न्यूज़ को। लिटरेचर जो थे साहित्यिक होमेन बोर्गियन की डेथ हो गई है। यदि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इनके बारे में पूछा जाता है कि ये क्या थे, क्या काम करते थे, तो ये एक साहित्यिक रहे हैं। असम में साहित्य के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में और पत्रकारिता के क्षेत्र में इन्होंने काम किया था। अट्ठासी वर्ष इनकी उम्र बताई जा रही है जिनकी डेथ हो गई है। इनको पहले कोविड नाइन्टीन के लक्षण दिखाई दिए, हॉस्पिटल में इनको भर्ती किया गया, उसके बाद निगेटिव रिपोर्ट आने के बाद इनको छोड़ दिया गया था। तो एक सभा है, ठीक है, असम साहित्य सभा, जिसके ये पुराने प्रेसिडेंट रहे हैं। अब थोड़ी सी और जानकारियाँ हैं जिन्हें हमें देखना ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था 1978 में। इनका नॉवल था, उपन्यास था पिता पुत्र, लेकिन फिर बाद में इन्होंने इसको 2015 में लौटाना पड़ा। इससे रिलेटेड कई सारे प्रोटेस्ट चले थे जिनके कारण इनको ये अवार्ड को लौटाना पड़ा था। जब तक इनकी डेथ हुई तब तक ये एडिटर इन चीफ का काम करते रहे, ठीक है। असम का जो डेली है ना, नियोमिया वार्ता, यहाँ पर एडिटर चीफ का काम करते रहे जब तक इनकी डेथ नहीं होगी। दोस्तों, आपने एनजीओ के बारे में ज़रूर सुना होगा। एनजीओ मतलब एक ऐसी संस्था होती है जो कि बिना किसी लाभ के उद्देश्य के लोगों की सेवा करती है, चाहे वो कोविड नाइन्टीन की महामारी हो या फिर किसी और ऐसी परिस्थिति के दौरान में। ये क्या काम करते हैं, लोगों की समस्याओं को भी सरकार के सामने रखते हैं, जनता के सामने रखते हैं, ताकि उन्हें जो सुविधाएँ मिल रही हैं वो अच्छे से मिल सके या जो वंचित लोग हैं उनको वो सारी चीज़ें आसानी से मिल सकें। अब इनको विदेशों से जो पैसा मिलता था ताकि ये लोगों की हेल्प कर सकें, उसके मामले में सरकार ने कानून को टाइट कर दिया है। ठीक है, टाइट ऐसा किया है कि विदेशों से आपको पैसा लेना है तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। दूसरी बात यह है, जिस अकाउंट में पैसा आएगा वो अकाउंट होना चाहिए दिल्ली का, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ही होना चाहिए। ठीक है, और अब ये समस्याएँ आने चालू हो गई हैं कि ज़्यादातर जो एन जी ओज़ हैं ना, उनका अकाउंट एस बी आई में नहीं है, ऐसी बात सामने आई है दिल्ली में। अब यदि हम बात करें कि पार्टिकुलर कितने एन जी ओज़ ऐसे हैं जो कि अभी तक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं या फिर अकाउंट अपना ओपन कर चुके हैं दिल्ली की जो मेन ब्रांच है एस बी आई की, वहाँ पर, तो केवल 16% ही रजिस्टर्ड एन जी ओज़ ऐसे हैं जिनके एक्टिव बैंक अकाउंट हैं एस बी आई दिल्ली में। इसके अलावा असम में एक एन जी ओ है जो कि हाई कोर्ट गया, ठीक है, उन्होंने कहा देखो हमें यदि दिल्ली के एस बी आई में अकाउंट खुलवाना है तो इसके लिए जो आधार कार्ड की कंपलसरी है, नेसेसरी है, नेसेसिटी है, उसको ख़त्म किया जाए। तो इसी के चक्कर में असम का जो हाई कोर्ट है ना, उसने एसबीआई को नोटिस भेजा। नोटिस ऐसा भेजा है कि जब सुप्रीम कोर्ट बोल चुका है पुट्टा स्वामी केस में कि आधार कार्ड इतना ज़रूरी नहीं है। इसके अलावा भी कौन-कौन सी समस्याएँ जा रही हैं एन जी ओज़ को, देखिए सबसे पहली बात तो है डॉक्यूमेंटेशन की जो प्रोसीजर है ना, इसमें ये लोग परेशान हो गए हैं, दर दर इनको भटकना पड़ रहा है। ठीक है, आधार कार्ड इसमें मैंडेटरी कर दिया गया है, दिल्ली में एसबीआई का अकाउंट खुलवाना ज़रूरी कर दिया है। इसी के चक्कर में ये लोग फॉरेन से कंट्रीब्यूशन नहीं ले पा रहे हैं, और ना जब कंट्रीब्यूशन ही नहीं मिल पाएगा तो फिर ये लोगों की हेल्प कैसे कर पाएंगे।
इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड, जिसको हम बाल विवाह कहते हैं। देखिए, लॉकडाउन लगा है तो सरकार ने अलाउ किया है कि आप कम लोग मिलकर के घर में आप शादी कर सकते हैं, ज़्यादा लोगों को शामिल नहीं होना है। तो इसी के चलते जो चाइल्ड मैरिज है ना, उनकी संभावना बढ़ जाती है, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया है। बात ये हो गई है कि ऐसे लोग या फिर ऐसी संस्थाएँ जो इस एरिया में काम करते हैं ना, शादी को रोकने के लिए, बाल विवाह को रोकने के लिए, अब इन लोगों को जानकारी ही नहीं मिल पा रही है। दूसरी बात, जब लॉकडाउन नहीं लगा था ना, तो जैसे कहीं वेडिंग हॉल में शादी हो रही है, टेम्पल्स में शादी हो रही है, बाल विवाह हो रहे हैं, तो हम लोग जाके वहाँ पर उन लोगों को रोक सकते थे, लोग हमें जानकारी दे सकते थे। लेकिन अब जब बहुत ही कम लोग शादी कर रहे हैं, लोग अपने घर में शादी कर रहे हैं, तो अब यदि हम वहाँ जाएंगे तो हमें तो लोग कहेंगे कि ये कहाँ के विदेशी आ गए, अनधिकार हो गया ना, दिक्कत ये खड़ी हो गई। इसीलिए जो बाल विवाह के केसेस हैं ना, बढ़ने की संभावना है। अब पिछले साल की ही बात ले लो ना, अब कोई भी व्यक्ति हो क्या चाहेगा, शादी में जो इतना पैसा खर्च हो रहा है, इतने सारे लोग जो आते हैं, कम से कम में हम निपटा सकें और जल्दी से जल्दी अपनी लड़की का ब्याह कर दें और अपनी ज़िम्मेदारी से हम फ्री हो जाएं, यही चाहते हैं ना। इसी के चलते पिछले साल जो है शादियां हुई और बाल विवाह भी हुए। अब हम बात करते हैं हमारे देश में इसके लिए कौन सा कानून है। तो देखिए, बाल विवाह अधिनियम प्रसिद्ध प्रतिषेध अधिनियम 2006 है, जिसको 2006 में बनाया गया था ताकि हमारे देश में चाइल्ड मैरिज को रोका जा सके। इसमें ये कहा गया है लड़के की शादी 21 साल से पहले नहीं हो सकती और 18 साल से पहले लड़की की शादी नहीं हो सकती है। यदि ये विवाह होता है, शादी करते हैं, तो ये एक दंडनीय अपराध होगा। इसमें सज़ा का प्रावधान है दो साल तक कठोर कारावास या फिर एक लाख रुपया या फिर दोनों ही सज़ाएं उसको मिल सकती हैं। लेकिन किसी महिला को जेल में नहीं डाला जा सकता है, इसमें ये बात बताई गई है। दूसरी बात ये है, ये संज्ञेय है और गैर जमानती अपराध है। और पार्टिकुलरली यदि हम शुरुआत की बात करें ना, तो चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड जो एक्ट है 1929 में पारित किए गए थे। बाद में उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ अठहत्तर और 2006 में इसको सुधारा गया था।
इसके बाद हम देखेंगे फॉरेन वाले पेज से कुछ न्यूज़। तो आज हम चाइना का मैप देख लेते हैं। आज चाइना ही है जिसकी न्यूज़ हम देखने वाले हैं, तो चाइना का मैप देख लेते हैं। किन किन देशों के साथ में बाउंड्री को शेयर करता है, कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है इसके, और भी कौन से सागर हैं, किधर हैं इसके स्थित हैं, कौन सी नदियाँ यहाँ पर बहती हैं, कौन सी झीलें यहाँ पर हैं, सब देख लेते हैं हम। सबसे पहले हम बात करते हैं बाउंड्रीज़ की, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं रसिया के साथ, सबसे ऊपर से हम शुरुआत करते हैं। ये वाला इतना जो हिस्सा है ये हो गया रसिया के साथ में शेयर किया इसने। इसके बाद थोड़ा सा हिस्सा ये शेयर करता है अपना उत्तर कोरिया के साथ में, ठीक है। इसके बाद यदि हम बढ़ते हैं ऊपर में ही, उत्तर में ही, तो ये मंगोलिया के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर कर रहा है इस प्रकार से। इसके बाद थोड़ा और आप आगे बढ़ोगे तो ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है कजाकिस्तान के साथ में। कजाकिस्तान के नीचे स्थित है किर्गिस्तान। किर्गिस्तान के नीचे अपनी बाउंड्री को शेयर करता है तजाकिस्तान के साथ में, जिसकी राजधानी है दुशांबे। और थोड़ा सा हिस्सा ये शेयर करता है, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये शेयर करता है अफ़गानिस्तान के साथ में अपनी बाउंड्री को, ठीक है। और फिर बाकी हिस्सा तो हमारे इंडिया के साथ में अपना शेयर कर ही रहा है। इसके बाद ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है नेपाल के साथ में, ठीक है। और इसके बाद भूटान के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। इसके बाद शेयर करता है म्यांमार के साथ में। और फिर यदि हम नीचे जाते हैं तो नीचे पड़ता है लाओस। लाओस से सटा हुआ देश है हनोई, जिसके साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। अब हम बात करते हैं पीला सागर किधर है, ईस्ट चाइना सी किधर है। तो इसका जो पूर्वी हिस्सा है, पूर्वी हिस्से में ही पीला सागर स्थित है। और ईस्ट चाइना सी, जिसको पूर्व चीन सागर कहते हैं, वो भी इसके पूर्वी वाले हिस्से में पड़ता है। अब यदि इससे समुद्री वाली बॉर्डर की यदि हम बात करें ना, तो ताइवान के साथ में अपनी समुद्री सीमा को शेयर करता है। और इसके नीचे वाले में ही स्थित है दक्षिण चीन सागर, साउथ चाइना सी जिसे हम कहते हैं। नदियों की यदि हम बात करें ना, तो यांगसी नदी, वुहान शहर काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो वुहान जो सिटी है यांगसी नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर एक झील बताई गई है, किंघाई झील, झिनिंग इसके पास में पड़ता है। इसके बाद लोपनौर झील है जो कि हामी के किनारे पड़ती है।
इसके बाद यदि हम न्यूज़ की बात करें ना, तो चाइना और बांग्लादेश के रिलेशन से रिलेटेड ये न्यूज़ है। देखिए, चीन क्वाड से वैसे ही परेशान है, वो चाहता है कि अब क्वाड में कोई और देश शामिल ना हो जाए या फिर बांग्लादेश क्वाड के जो मेंबर देश है ना उनके साथ में अपने रिलेशन को अच्छा ना कर ले। इसी के चलते उन्होंने बांग्लादेश को कहा था कि आप ऐसे किसी भी क्वाड वाले समूह में शामिल मत होइए, ऐसा चाइना का कहना था। तो बांग्लादेश का कहना है ये तो ये निर्णय तो हम अपने खुद के विवेक से ले सकते हैं ना, आपको कहने की क्या ज़रूरत है। अब हम दो कदम पीछे की बात करते हैं। देखिए, कोविड नाइन्टीन की बीमारी से लड़ने के लिए और क्या-क्या कदम हम उठा सकते हैं, अपने एशियन जो कंट्री है आपस में मिलकर किस प्रकार से हम काम कर सकते हैं, इसी से रिलेटेड चाइना ने इनवाइट किया था किसको, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। ठीक है, सभी देशों के फॉरेन मिनिस्टर के लेवल की बातचीत वर्चुअल डायलॉग के माध्यम से लास्ट मंथ हुई थी। ठीक है, और इस प्रकार की ये ना फोर्थ मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी साउथ एशियन कंट्रीज़ के साथ में, ताकि डिस्कस कर सकें हम कोविड नाइन्टीन में कैसे कोऑपरेशन करना है। ठीक है, हम अपनी चाइनीज़ वैक्सीन को किस प्रकार से आप लोगों को बांट सकते हैं, दे सकते हैं। ठीक है, और इमरजेंसी रिजर्व बना के हमें रखना है ताकि जितनी भी जो साउथ एशियन कंट्रीज़ है ना इनको हम सप्लाई कर सकें। और ऐसी बात नहीं है बांग्लादेश के साथ चाइना के भी रिलेशन अच्छे हैं, जैसे कि अभी कितनी पाँच लाख जो वैक्सीन्स है ना चाइना ने गिफ्ट किया था बांग्लादेश को, इसलिए बांग्लादेश ने इसका धन्यवाद भी दिया था। इसके बाद बिजनेस वाले यदि पेज से हम एक न्यूज़ देखें ना, तो यहाँ पर इन्फ्लेशन वर्ड आया है, इन्फ्लेशन के बारे में एक न्यूज़ आई है, तो इन्फ्लेस इन्फ्लेशन से रिलेटेड कुछ जानकारी हम देख लेते हैं। इन्फ्लेशन का सीधा सा मतलब होता है वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि। इन्फ्लेशन मतलब महंगाई में बढ़ोतरी, जैसे हम पेट्रोल की कीमतों में वृद्धि देख रहे हैं, खाद्य तेल की कीमतों में अभी वृद्धि देख रहे हैं, और भी अन्य जो सुविधाएं हैं, चाहे वैक्सीन हो चाहे कुछ हो, यदि उसकी ब्लैक मार्केटिंग होती है तो उनमें उनकी प्राइस में उछाल आ जाता है। तो इन्फ्लेशन एक कंडीशन है जिसमें प्राइस राइज हो जाता है। ठीक है, इसके दो कारण हो सकते हैं। पहली बात यह है जब डिमांड बढ़ जाए, ठीक है, और वस्तुएं हमारे पास सीमित ही। दूसरी बात है सप्लाई रिड्यूस हो जाए, कम हो जाए।
जैसे एक एग्जांपल हम लेते हैं, सौ रुपये हमारे पास है, हम किराना की दुकान जाते हैं और चावल ख़रीदते हैं। सौ रुपया में हमको पाँच किलो चावल मिलता है, तो एक किलो चावल की कीमत हो गई बीस रुपया। एक महीने के बाद फिर आप दुकान पे जाते हैं सौ रुपया लेके, लेकिन दुकानदार आपको चार किलो ही चावल देता है, रेट लगाता है पच्चीस रुपया किलो के हिसाब से। उसने पाँच रुपया जो रेट बढ़ाया ना, तो जो पाँच रुपया है वो वही जो है उसका इन्फ्लेशन है। इसको हम परसेंटेज में निकाल लेते हैं कि कितना पाँच रुपया जो है कितना परसेंट है। तो जो पाँच रुपया है ना, वो बीस का कितना परसेंट है, यही बताता है कि इन्फ्लेशन का रेट कितना परसेंट रहा है। अब इसको हमने कैसे करके निकाला देख लीजिए। पाँच बराबर बीस का एक्स परसेंट है, ठीक है, कितना परसेंट है वो निकालना, तो हमें एक्स का मान निकालना है, तो एक्स बराबर हो जाएगा पाँच गुणित सौ बटे बीस, बीस पंचे सौ हो गया और पाँचम पच्चीस हो गया, मतलब पच्चीस परसेंट इन्फ्लेशन हमारा निकल जाएगा, इन्फ्लेशन का रेट।